Welcome to my channel kitchen for diabetics. Bread तो सबको बहुत पसंद होती है। इसे खाना भी आसान है क्योंकि ये हमें रेडीमेड मिलती है। इसे लाके हमें थोड़ा सा रोस्ट करने से इसे हम आसानी से खा सकते हैं। लेकिन लेकिन Diabetics पेशेंट्स कौन सी Bread खाना चाहिए, ये मैं आज आपको बताऊंगी। किस तरीके से Bread को सेलेक्ट करना है और किस तरीके से खाने से diabetic patients के शुगर लेवल्स नॉर्मल रहते हैं, मैं आपको बताऊंगी। आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ SUBSCRIBE करिए और बेल बटन दबाइए, आपको न्यू अपडेट्स मिलते रहेंगे। मेरे kitchen में Diabetics पेशेंट्स और pre diabetics patients के लिए ही कुकिंग कर रही हूँ। glycemic index और glycemic load के भी डिटेल्स दे रही हूँ। आशा करती हूँ कि आप सब सकुशल है। चलिए अब हम Bread Sandwich बनाने का प्रोसेस जानते हैं। इसके लिए मैंने लिया है एक कटोरी बारीक कटा हुआ कैरेट, एक कटोरी Cucumber, एक कटोरी टमाटर, एक कटोरी बारीक कटा हुआ ऑनियन और मैं थोड़ा सा कोरिएंडर लीव्स यानी कि हरा धनिया ले रही हूँ। मैंने यहाँ पूरा पानी को निचोड़ा हुआ दही का इस्तेमाल कर रही हूँ। पानी रहने की वजह से आपकी सैंडविच एकदम नरम सी बनेगी और उस दही से पानी भी छूटने का चांसेस बहुत ज़्यादा है, इसीलिए मैंने इसे पानी पूरा निचोड़ कर इसे ड्राई कर कर लिया है। इसमें मैंने थोड़ा सा नमक, काली मिर्च का पाउडर, दालचीनी का पाउडर और एक टीस्पून Olive oil को ऐड कर रही हूँ। इन सबको अच्छे से मिक्स कर कर हमें इसे साइड में रखना होगा। चलिए अब हम Bread कौन सा सेलेक्ट करना है उसके फ़ायदे जानते हैं। मार्केट में हमें ग्लूटेनिन फ्री Bread मिल रही है। इसमें ग्लूटेनिन को निकाला जा रहा है बट उसमें कॉर्ब्स और फाइबर्स को भरपूर मात्रा में ऐड कर रहे हैं, इसीलिए हम glutenin free bread diabetic patients के लिए सही नहीं है। मल्टीग्रेन Bread, इसमें फाइबर अधिक मात्रा में नहीं होता है, अनाज की मात्रा थोड़ा ज़्यादा होती है, इसीलिए सावधानी से हमें Bread को चुनना चाहिए। मल्टीग्रेन Bread भी diabetic patients के लिए सेफ नहीं है। एनरिच्ड Bread, इस प्रकार की Bread हमें बेकरियों में दिखाई देती है। यह एक प्रकार के रिफाइंड Bread है, इसलिए इसके सारे विटामिन और मिनरल भी निकाले जाते हैं। इसके कारण ये हेल्थी नहीं है diabetic patients के लिए। चलिए अब हम जानते हैं Whole wheat bread या होल ग्रेन Bread. ये साबुत गेहूं और साबुत ग्रेन से बनाया जाता है। ये Bread हेल्थी होता है और ये फाइबर से भी भरी होती है। ये वज़न कम करने में भी आपकी मदद करती है। The American Diabetes Association recommend करती है इस Bread को। Whole wheat bread यानी कि होल ग्रेन Bread, यही Bread diabetic patients के लिए बहुत फ़ायदेमंद है, इसीलिए मैंने यहाँ पे वही Bread को सेलेक्ट किया है। मैंने इस Bread पर ग्रीन चटनी को अप्लाई किया है। ग्रीन चटनी कैसे बनाते हैं इसका प्रोसेस मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डालूंगी, चाहे तो आप देख सकते हैं। मैंने हरी चटनी में दही को ऐड नहीं किया है। अगर दही को ऐड करेंगे तो ये Bread जो है वो एकदम झिलझिली हो जाएगी, इसलिए मेरी हरी चटनी का कलर थोड़ा डार्क लग रहा है। जो मैंने वेजिटेबल सलाद बना लिया था उस वेजिटेबल सलाद को मैं इस Bread पर स्प्रेड कर कर दूसरे Bread को इससे कवर कर दूंगी।
चलिए इसी तरीके से दूसरे ब्रेड को भी बनाते हैं। इस सलाद में मैंने कैरेट का इस्तेमाल किया था। कैरेट का glycemic index है 47 और योगर्ट का glycemic index है 33, Cucumber का 21, टोमेटो 38 है। सारे वेजिटेबल्स लो glycemic index वाले हैं, इसीलिए ये सेफ़ माने जाते हैं। मैंने यहाँ ब्रेड को रोस्ट करने के लिए सैंडविच मेकर का इस्तेमाल किया है, चाहे तो आप पैन पर भी कर सकते हैं। पर मैंने थोड़ा सा Olive oil को स्प्रेड किया है। मैंने यहाँ सैंडविच को रखा है। सैंडविच को रखकर इस पर भी मैंने थोड़ा सा Olive oil को स्प्रेड कर कर इसे मैंने ढक दिया है। चाहो तो आप पैन पर भी इस तरीके से रखकर लिड से कवर कर सकते हैं। चलिए देखते हैं Bread Sandwich बनकर रेडी हो चुका है। इसे अब हमें स्लाइसेस से कट कर लेना चाहिए। पुदीने की चटनी को स्प्रेड करने की वजह से ये सैंडविच बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगा। आपको मेरी रेसिपी अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक करिए। जितने भी diabetic patients हैं और pre diabetic है, उन सबको इस रेसिपी को शेयर करिए। जो अपना वेट लॉस करना चाहते हैं वह भी इसे अपने डाइट में शामिल कर सकते हैं। Diabetic patients whole wheat bread या होल ग्रेन ब्रेड का ही इस्तेमाल करना बहुत सेफ माना जाता है। कभी भी ब्रेड परचेस करना चाहते हैं तो आप इसकी जानकारी पूरी तरीके से रखिए। ब्रेड के साथ वेजिटेबल सलाद को मिलाकर आप यूज़ करने की वजह से आपकी ग्लूकोज की क्षमता बनी हुई रहेगी। होल व्हीट का glycemic index है 54। Always eat healthy, safe healthy, take care of yourself.